दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1965 में रिलीज हुई Rajkumar साहब और सुनील दत्त साहब की फिल्म वक्त के बारे में। साल 1965 में दर्शकों ने बेहद पसंद किया था इस फिल्म को। इस फिल्म के गाने, इस फिल्म की कहानी बड़ी ही लाजवाब थी और दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आती है। तो बात करने वाले हैं आज फिल्म वक्त के बारे में। फिल्म से जुड़ी बहुत सारी ऐसी सच्ची बातें हैं, फिल्म से जुड़े बहुत सारे ऐसे अननोन फैक्ट हैं जो बहुत ही कम लोग जानते हैं, और साथ ही साथ फिल्म के Box Office Collection के बारे में, Budget के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं फिल्म वक्त की। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं फिल्म के बारे में। तो बस आप सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। 30 जुलाई साल 1965 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Rajkumar, साधना, सुनील दत्त, बलराज साहनी, Shashi kapoor और Sharmila Tagore इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था यश चोपड़ा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को BR Chopra ने। Budget था इस फिल्म का तकरीबन 40 लाख रुपए और box office India life time इस फिल्म ने 3 करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 6 करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं फिल्म से जुड़े कुछ अननोन फैक्ट की। दोस्तों वक्त फिल्म के निर्माता BR Chopra सबसे पहले इस फिल्म को पृथ्वीराज कपूर और उनके तीनों बेटे शम्मी कपूर, राज कपूर और Shashi kapoor के साथ इस फिल्म को बनाना चाहते थे, लेकिन आखिर में इस फिल्म के लिए सिर्फ Shashi kapoor को लिया गया था। नंबर 2, दोस्तों धर्मेंद्र को वक्त फिल्म के लिए पेशकश की गई थी, लेकिन धर्मेंद्र बड़े भाई की भूमिका नहीं निभाना चाहते थे। इस वजह से धर्मेंद्र ने फिल्म करने से मना कर दिया था। वैसे कहीं ना कहीं बाद में धर्मेंद्र साहब को इस बात का जरूर पछतावा हुआ होगा, क्योंकि साल 1965 की सबसे बड़ी और सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर थी फिल्म वक्त। तो ऐसी ब्लॉकबस्टर फिल्म हाथ से निकल जाना ये एक बहुत बड़ी बात होती थी। नंबर 3, दोस्तों सेंसर बोर्ड ने सुनील दत्त के स्विम सूट बदलने वाले सीनों पर प्रतिबंध लगा दिया था और उन सीनों को फिल्म से हटा दिया था, लेकिन बाद में पब्लिक की डिमांड पर फिल्म के निर्माताओं ने इसके लिए बहुत संघर्ष किया और उसके कुछ दिनों के बाद इन सीनों को बहाल कर दिया गया था फिल्म से। नंबर 4, दोस्तों साल 1965 में आई film Waqt British film institute की टॉप इंडियन की लॉन्ग लिस्ट में शामिल है। दोस्तों यश चोपड़ा की नियमित आशा भोसले ने वक्त फिल्म में साधना और Sharmila Tagore दोनों के लिए गाया है, और जबकि महेंद्र कपूर ने Shashi kapoor और सुनील दत्त दोनों के लिए गाया है।
नंबर 6 और आखिरी अननोन फैक्ट। दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि साल 1965 की वक्त फिल्म ये पहली ऐसी फिल्म थी जो एक मल्टी स्टार फिल्म थी। और नंबर 6 और आखिरी अननोन फैक्ट। दोस्तों साल 1965 में सबसे ज़्यादा कमाई करने के मामले में वक्त फिल्म सबसे पहले नंबर पर थी और साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी, यानी कि साल 1965 की सबसे बड़ी फिल्म थी वक्त। तो दोस्तों आपको कैसी लगती है फिल्म वक्त, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.